मैं कुमार मिंदू सुन तठी कसवाई शहर डेरियों सौन जिसका एक अंग डाल्बियनगर के रुप में चर्चीत रहा है का मुल निवासी हूँ और मैंने असी के दर्शक से अपनी साहितिक यात्रा की शुरुआत की मेरी एक पेड़ कप्ता का डक्टर प्रभाकर माचिवे ने महराथी में भी अनुवाद किया और अभी हाल फिलहाल में औरत शिर्शक से जो मेरी कप्ता है उसका डक्टर अरुट कुमार ने अंगरी जी में अनुवाद किया है मैं आपको अपने संकलन साज्ये का संसार की कुछ कप्ता हैं सुनाने जा रहा हूं मेरे संकलन की पहली कप्ता है साज्येदारी मैं वो शभत तलास रहा हूँ जो प्रेम का बीजि मंतर बन सके मैं वो गित तलाश रहा हूँ जो गाउ घर से बदर हुए बिदेशिया को जो मुल्क से बदर हुए खिलिस्तिनियों को, नस्र भेट के शिकार हुए काले हफ्षियों को, इनको, उनको, सबको ये वता सके, कि हम सबका दुख है एक, हम सबका संघर्स है एक, तुम्हारा दुख सिर्फ तुम्हारा नहीं है, तुम्हारा दर्द सिर्फ तुम्हारा नही तुम्हारी जंग सिर्फ तुम्हारी नहीं है। शम्भता आपको भी बहुत पसंद आएगी, इस कप्ता का सुर्षक है, उन्वान है औरत, औरत की देह संप्रुता विहिन एक देश है, राजिती शास्त के सब्दों में एक उपनिवेश है, जो सदियों से करती है यह उद्गोस, मोरी देह बलम की जमिन दारी रे, काहे डारे नजर दुनिया सारी दे, औरत का रूप संदर को मल काया, किसी के लिए भोग विलास की वस्तूर, तो किसी के लिए महा ठगनी माया, वो जोग और भोग के चक्रवी में फसी है, मेनका और द्रुगा की परिभासा में बनती है, इसलिए औरत के अजादी का अर्थ उसकी देह की संप्रुटा है, औरत की देह हुसन की तहजीव है, और आक का एक दरिया भी जिसमें डूब जाती है, विष्टों की कस्ती तैर्पी है, सिर्फ इश्क की नाओ, औरत की देह इश्क की दरगा है, जहां खामोशी से कोई दर्वेश महबू को देता है आवाज, वो बिना हर अब्डों की करता है प्रात्ना, बिना कीसी क्फाईस की करता है दुए, औरत की देह इश्क में बन जाती है, पाप की कुरान आयते हैं, वेद की पवित्रे रिचाएं, सच्चे हिंडू के लिए काषजी, सच्चे मुसल्मान के लिए कावा, मगर मन तो बैपारी है, तन का क नारुबारी है, सुख का सौधागर है, उसके लिए देह और दुनिया एक मंडी है, इसलिए औरत के अजारी का मतलब महाजनी सब्वेटा की चितना से मुक्ती है। मैं आपको एक छोटी सी कव्टा सुनाना चाहूंगा, जिसका खिर्षक है, पोटनली, इसके बहाने आप समाजी हमारे जीवन में, सांस्कृति जीवन में जो बदलावा रहा है, उसको मैंने रिखांतित किया है, कव्टा सुने आप, शहर के एक फ्लेट से गुम हो गई है एक छोटी सी पोटली, उस फ्लेट में रहने वाली एक बढ़िया, अपने बेटा बहु के बुलावे पर, जब गाउं से आई थी शहर, तब कांख में दबा कर लाई थी, वह छोटी सी पोटली, कभी कभी जब उसके बेटा बहु चले जाते डिवटी, पोता पोती भी चले जाते स्कूल, तब घर में अकेली बैठी बढ़िया, होले होले खोलती अपनी पोटली, पोटली के खुलते गाउं गहर में तबदिल हो जाता था सहर का अत्यादुनिक रहाईसी फ्लेट, हवा में घुलने लगते जुमर के सब्द श्वर, गाउं के ओरते जुमर पारते हुए गाने लगती, निम्या के पता धरी जाला अंगनवा कैसे बुहारू जी, उहे रे आंगन में ससूर जी के देरा घुग कारत दिन जाला अंगनवा कैसे बुहारू जी, पोती को, मगर शहर की आबो हवा में पली, स्यानी बहु को, कमसिन पोती को, उस पोटली को देखकर आती थी घिन, जीवन के हासी पर घिसट जी रही बुडिया, एक दिन हासी सरक कर सुन्न में हो गई बुलाईन, जीवन के हासी पर घिसट कर जी रही बुडिया, जब एक दिन हासी सरक कर सुन्न में हो गई विलिन, तब उसकी पोटली भी हो गई कहीं गूंग, तब उसकी पोटली भी हो गई कहीं गूंग, एक और कवता, जो मुझे भी पसंद है और मेरे मित्रों को भी बहुत रास आई है, उसे मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ, इसका सिर्शक है, मुझे इश्वर की जुरुत नहीं, मुझे इश्वर की जुरुत नहीं है, हाँ, मुझे धर्ती का एक टुकड़ा जुरु चाहिए, जहां मैं अपने बालवचों के सांथ रह सकूँ, मुझे अकास में चमकता दमकता सुरज हुचाहिए, ताकि मेरे घर में हो सके उजाला, हाँ, मुझे चान हुचाहिए, ताकि उसकी जादुरु रोष्णी में, मैं अपनी प्रेसी की आँखों में पढ़ सकूँ प्रेम का ढाई आखर, और कभी आंगन तो कभी छट पर, खा से यह भी पूछूंगा, रात में सोई ही नदी की देह के आकरसक कटी परतेश की आसपास उसका परतिविम डोलता है क्यों, मुझे धर्ती, सूरज और चान के अलावा हवा, पानी, आग और रोटी भी चाहिए, मैं इस दुनिया में इस वर के बिना भी जी सकता हूं, मैं इ इस वर को बिल्कुल ही पसंद नहीं करता, सच तो यह है कि मैं इस वर को बिल्कुल ही पसंद नहीं करता, क्योंकि उसके प्रिथिविवासी प्रवक्ता या घुशना करते हैं, इस वर की मर्जी के बिना प्रिण का एक पत्ता भी नहीं डोलता, उसके इस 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 वरी घुश िइसना हे जोर्क आने पक्रहसा हैं इसलिए मैं इपने दुनिया को विधिन देखना चाहता हूं कि एक और छोटी सी क्रचे जो मुझे बहुत प्रिये हैं और यह कर्क्डा मैंने तब्लिख ही थी, जब पाकिस्तान के बहुत चर्चित गजल गायक गुलाम अली मुंबई आना चाहते थे काजकरम प्रिश्ट करने के लिए लेकिन उनका काफी कुछ लोगों ने विरोद किया और उसके बाद फिर वो मैंने ये कर्पता लिखी मुझे गुलाम अली का गायन बहुत पसंद है उनकी गाय हुग गजलों को मैं अक्सा सुनता रहा हूँ उससे परवावित हो करके मैंने ये कर्पता लिखे ये एक सवाल किया है मैंने इसमें इसलिए इसका शिर्शक ही है इस कर्पता का ऐसा क्यों हुआ मुलाम अली तुम्हारी गाय हुई गजलों का कैसेट कल घंटो सुनता रहा और मुग्ध होता रहा तुम्हारी गायन कला पर उस गड़ी अपनी समस्चिंताओं को भूल कर तुम्हारे जादी सब्स्वर के आरोह औरोह के साथ डुबता उतराता रहा मैं सुर्शागर में लेकिन किसी वक्त यह खयाल नहीं आया कि तुम उस मुलक के वासी हो जो मेरे देश पर बार-बार करता है फोजी हमला रजता है इस दिन नई नई साजिशें और तो और मेरा हिंदू मन भी चूप रहा और तो और मेरा हिंदू मन भी चूप रहा उसने यह नहीं कहा अरे मुर्ख तुम मुक्द है जिसके गायन पर वो भी धर्मी है मलेच है मलेच मैं नहीं जानता ऐसा क्यों हुआ मैं नहीं जानता ऐसा क्यों हुआ क्या तुम बता सकते हो गुलामली और अंत में एक कर्पता मैं सुनाना चाह रहा हूं मच्छेरा मन मेरा मचेरा मन एक जाल बुन रहा है, उस जाल में सोन मचेरी नहीं, भोर में पुर्वी छितिच पर उगने वाले लाल सुरज को फासना चाहता है, क्योंकि मेरा प्रेमी मचेरा मन उसे तुम्हारे माथे की टुकली बनाना चाहता है, उसे तुम्हारे माथे पर सुहाग बिंदिया सा सजाना चाहता है, ताकि तुम्हारा मुखडा भी दम-दम-दम के, ताकि हमारा जोपडा भी चम-चम-चम के, मेरा मचेरा मन आकास गंगा में जाल फेक कर चांद को भी अपने जाल में फास कर उसका जुमका बनवाना चाहता है तुम्हारे लिए मेरा मचेरा मन आकास गंगा में जाल फेक कर चांद को भी अपने जाल में फास कर उसका जुमका बनवाना चाहता है तुम्हारे लिए ताकि हमारे घर आंगण में दिन राट डोलता रहे चांद ताकि हमारे तन्मन में प्रेम योद जगाता रहे चांद मेरा मचेरा मन पुरी दुनिया के लोगों को अपनी जाती में करना चाहता है शामिल, उनको भी बनाना चाहता है मचेरा, ताकि हर कुई अपनी प्रेशी के लिए, ताकि हर कुई अपनी पत्नी के लिए सुनहरे चांद को जुमका बना सके, लाव सुरज को तिकली बना सके, भ और इनका जन बिहार के रोहतास जिला के डहरी ओन्सोन डाल्मिया नगर में 1957 में हुआ असी के दसक से इन्होंने शाहितिक यत्रा शुरू की पेंड कविता का प्रभाकर माचवे द्वारा मराठी में अनुवाद किया गया इनकी कविताएं हिंदी के प्रमुक पत्रिकाओं जैसे की उत्तरशती कदम और आज हिंदोस्तान की शाक्वताः परिक था आदी में लगतार छपती रही इनके लेख भी कई पत्रिकाओं में छपे इनके वरताएं अकस्वानी से परशारित हुए दो दसकों तक दैनिक हिंदोस्तान के संपाद की विभाग में एक कार्ज़त रहे कुछ भश्पूरी फिल्मों में इन्हें अभिने भी किया और शंबाद भी लिखे ए रोहतास जिला में इट्टा और प्रशील लेखक संके स्थापक सदस्यों में से एक है और इन्होंने साजा काब संकलन आसपास की प्रतिध्वनिया में कवितान भी लिखी अभी अभी इनकी एक काब्य पूष्टक 2022 में छपकर आई है अविधा प्रकाशन मुझफर पुर्विहार से साजे का संसार और इस कविता शंग्रह में कुमार विंदु की जो रचना धर्मिता शामने आई है उसे देखकर आईसा लगता है कि बहुत दिनों बाद हिंदी में ग्रामिर परतिको और बिंबो के शहारे कविता को करने वाला कोई कवि मिला है हिंदी के जाने बाने कवी अरूंड कमल ने कुमार विंदु और कुमार विंदु की कविताओं के बारे में लिखा है कि कुमार विंदु ने अनेक प्रकार की और अनेक स्वरों की कविताएं रची हैं जिनका उद्बोधन हमें भीतर तक तिल मिला देता है वे बेहत प्रिवशेल और शाषिक कवी हैं सबसे बड़ी बात यह है कि उनकी कविताएं बिना अरोध के पढ़ी जा सकती हैं और वे स्रल्ता के साथ साथ बहु स्वर्मयता से भी संपन है भजपूरी की आंतरिक शक्ति से आविष्ट इन कविताओं के साथ बहु दिनों के बाद हमारे बिस एक आशे कवी का पुनह आग्मन हो रहा है जिसकी कविताएं निताम्त अनूठी और कविक कर्म अध्यूतिय है अरूर कमल लिखते हैं कि आशा है सहिवदे पाठक इनका स्वागत करेंगे इस इन बक्तब्यों को देखने के बाद पहने के बाद सचमुछ ही हमारा ध्यान कुमार विंदू की तरफ जाता है इकेवन हम इस कवी को पढ़ें इस कवी के इस काबिशंग्रह को पढ़ें साजे का संसार को पढ़ें यह कवीता शंग्रह जो साजे का संसार है बहुत ही कम समय में हिंदी पाठकों आलोचकों को अपनी तरफ आकर्शित किया है आकर्शित करने के जो परमुख कारण है उनमें से मुख है विशेव बस्तु का चुनाव ग्रामिड शब्दों का एस्तेमाल ग्रामिड भीम्बो परतीकों का इस्तेमाल और सबसे बड़ी महत्पून बात है पसंद करने के पीछे के जो कारण बने हैं वे हैं कि कभी हर जगा समय से संबाद करता नजर आ रहा है और अपने समय के परिवर्तन को समझ रहा है जनता को भी समझ रहा है और शाशक को भी समझ रहा है धर्म को भी समझ रहा है धार्मी के रूढियों को भी समझ रहा है और इसी बेच जनता को सताने वाली जो शक्तियां है उनके उनकी चतुराई को भी समझ रहा है और उनके नंगेपन को भी समझ रहा है कवी ने अपनी कविताओं में कवीर को गांधी को एक ऐसे परिपेक्ष के रूप में रखा है जिसके चरित्र हमें बहुत कोच सिखने समझने के लिए उत्साहित करते हैं और समय को परिभासित करने में मदद करते हैं साजे का संसार कविताओं में अंभिक कविताओं हैं तो इस कविताओं संग्रह के मदद में जो कविताओं अस्थान पाई हैं वे है संसार का सबसे सुंदर द्रेश पता नहीं क्यों गिरना तुम आओगे तो वसंद फिर लौट आया है फिर कैसा जीवन है वसंद तोच सो हे इश्वर बंदू की नली से और अंत की जो कुछ कविताओं हैं उनमें से महत्पूर जो कविताओं हैं वे हैं मन खिडकी से जहाका मचहेरा मन रिष्टानाता नदी और इस्त्री कहीं चोर तु नहीं है चांद मैं शहर नहीं यह जाओंगा समरपॉन सुनो कवीर दुनिया के सबसे हसीन औरत यह कौन सा साथ है तो कुमार विंदू ने अपने कुल 78 कविताओं के माध्यम से जो आधुनिक यहां कहे तो शमकालीन हिंदी कविता में जो जगह बनाई है वह बहुत ही महत्पून है और इनकी कविताओं हैं विचार बिमर्ष के लिए एक भुमी उपलब्ध करा रही है एक मन्च उपलब्ध करा रही है जहां से इस पूरी दुनिया को, इस समाज को, समाज के रूप को, धर्म को, खड़ियंत्र को, धर्म और सत्ता के सम्मंद को असानी से समझा जा सकता है साजे का संसार कविताओं शंग्रह में जन्द चेतना का स्वर्प बहुत तेखे रूपों में उभर कर सामने आया है तो वहीं इस्त्रियों का दर्ब संगर्ष भी गहरे में उभर कर सामने आया है कवी ने मुहब्बत और प्रेम को अधार बनाया है ताकि जीवन जिस उदेश हित्व मिला है उसको सार्थक बना जा सके उसे उप्योगी बनाया जा सके उन्होंने आय मेरे मीत कवीता में लिखा है कि आय मेरे मीत प्यासी नदी है प्यासा समंदर है प्यासा पहाड है प्यासा कुवा पोखर है आय मेरे मीत तुम अपनी लंबी जुल्फे खोल के विखरा दो कि नजरों को काली घटा का गुमान हो जाए और हवा में लहरा दो अपना एह हसी आचल कि मचल उठे मेरा जमा दिल सावन की घनखोर घटा के लिए अए मेरे मेत तुम्हारा ये आंचल इनकलाब का पर्चम भी है महबबत के दिलकस तराने का शरगम भी है मैंने तुम्हारे इसी हसी इनकलाबी पर्चम के लिए कभी फरहात तो कभी दसरत मांजी बनकर कभी दर्या तो कभी शनके बनाई है पहाडों की शक्त खडियां तोड़कर ऐ मेरे मीट तुम्हारे लिए मुहब्बत के हजारों गित गाय हमने दूद की दर्या बहाया ताज महल भी बनाए हमने जंगल को एक दिन गाऊं गाऊं को एक दिन नगर बनाए हमने खुद को बुलंद और बुलंद और बुलंद किया हमने आए मेरे मीट इश्क की ए रवायत खुश्न की ए तिलावत हायात की ए इबादत आज सब कुछ खत्रे में है यजेदी शियासत के शंगीन पहरे में है ऐ मेरे मीत तुम अपने हंसी आंचल को आज पर्चम बनाओ कि मेरे लब खुश्ण के इश्क के खयात के इनकलाब के नग में जुन गुनाओ इस तरह से हमने इस कविता में देखा कि कुमार बिंदु ने किस तरह से अपने मीत से जो कुछ कहा है उसके बनिश्पत प्रक्षूंदर दुनिया का और खुबशूरत दुनिया का अधिरशना शंभव हो सका है मनुसके जीवन में अगर प्रेम तक तो हटा दिया जाए तो ए दुनिया बहुत ही खालीपन महशूश कराएगी जिन्दगी में लेकिन इसे पाटने के लिए कुमार बिंदु ने हर जगर प्रियास किया है ताकि ए संघर्ष भरी जिन्दगी में भी मुहब्वत इंसान के जीजुश्या को बढ़ाने में मददगार्ष साबित हो कभी ने इस कविता के संघर्ष में गुम्शूदगी अजीब आदमी ऐसा क्यों हो रहा है डरा हुआ आदमी जैसी कविताएं भी लिखी है डरा हुआ आदमी कविता में वे कह रहे हैं कि डरा हुआ आदमी किसी हिटलर का बिरोध नहीं किसी सुकरात का समर्थन नहीं सूली पर चढ़ाय रहे इसा मसीह का सीने पर गोली खाते हुए गांधी का सरक्षन नहीं करता है वो दूख में भी मुक बना रहता है डरा हुआ आदमी न जीते हैं न मरता है एक जिंदालास बन जाता है और सासक वर्ग जो है इनसान को डरा हुआ आदमी में तब्दिल कर रहा है और जब तक मनुस अपने भीतर के डर को हमेशा हमेशा के लिए फ़ना नहीं करेगा मिटाएगा नहीं तब तक सासक की चालें सासक के शपने समाप्त नहीं होगे तूटेंगे नहीं बिखरेंगे नहीं उन्होंने तथागत से भी सवाल किया है और सवालों के दर्मियान उन्होंने मिहनत कस भुखे नंगे और गरीब लोगों के बारे में ऐसे कुछ सवाल उठाए हैं जिन सवालों में अमेरी और गरीवी के रहश्र का परदफास हो रहा है उसने लिखा है कि बताओ इस संसार में कुछ लोग अमीर शारे मेहनत कस भूखे नंगे और गरीब क्यों हैं इशानों कारी गरों मदुरों के घर में भुखमरी और गरीबी का तांड़ों क्यों हैं किश्री की अमीरी का राज क्या है किश्री की गरीबी का फास क्या है मैं यह सोच रहा हूँ अगर तुम कुलीन परिवार के राजकुमार नहीं एक मा मुली किसान के बेटे होते खेत खलियानों में दिन वर हार तोर भेनत करने पड़ते शुबह में रोटी गूर रात में माल भात खाने के मिलते तब तुम्हारे कोमल हिर्दे को कौन-कौन सा दुख शा जालता तब तुम्हारे चिंतन मनन का क्या विशयव होता भंते बुद्ध परवी सवाल उठाया है कुमारे बिंदु ने और सुषित बेड़ी जनता के शांत वह खड़ा हुआ नजर आ रहा है और शहर के शेष्चहुकारों राजी रजवारों पर उसके द्रिष्टी जात होती है जिनकी वजह से गरीबी और ब्याप्थ है तानाशाह का शपना मीट नहीं रहा है तानाशाह के निन्द तब हराम होती है जब कोई आम आदमी संभुक सा आदमी मुश्कुराता है कुमारे बिंदु ने शंभुक के बहाने उस प्रभुक को भी कठगरे में खड़ा किया है जो कहीं न कहीं पुरुहतों की वजह से बहक्षे गये थे बहुत कठीन है आज सुर्ज कुछ इस तरह मिला प्रेम छुवन जैसी कविताएं भी कुमारे बिंदु की हमें अपनी और आकर्षित करती है और अपने शवालों अपने किरदारों के माध्यम से जनता को जागरुक बना रही है कुमारे बिंदु की एक छोटी सी तो नहीं कह सकते लेकिन बहुत बड़ी भी नहीं कह सकते एक अविता है छोटी सी मेरी दुनिया और इस दुनिया के शहारे उन्होंने राम, कृष्ण, बुद्ध, जैन, इशा और मुशा सब को अपने घिरे मिलिया है और यह बताने की कोशिश की है कि जीवन जो है वह इसलिए है क्योंकि जिन्दगी में राग है जीवन है इसलिए है क्योंकि चुले में याग है उन्हों लिखा है कि मेरे दुनिया के बासेंद्रे अपनी भूक से अपने सुख़दुक से अपने चुढे की याग से अपने जीवन के राग से धर्ती के सारे वाशिंदों को जोड लें तो कुमार बिंदु की यह शलाह निशिती नेक है क्योंकि उन्होंने इन राग और पेट की याग कह लें कि शहारे उसने दुनिया को जोड़ने की बात कही है रंग भेद, नसल भेद, जाते भेद, मजहब, धरम का भेद भूल कर और एक दुसरे से प्रेम करने की शलाह देते हैं उनकी कविता मैं चाहता तो यह था, मैं भी उनके सपने, उनकी खुसबू से हम रूबरू होते हैं उन्होंने तुम हशो कविता के माध्यम से बच्चे की खिल खिलाहट को जरूरी मारा है ताकि यह दुनिया सच्मूच दुनिया लगे आओ दोस्त, आए मेरे मित, चड़ते शावन, आदी कविताएं भी अपनी विशय बस्तू की वज़़, अपने पैनेपन की वज़, अपने तीके सवालों की वज़, अपनी मुद्राओं की वज़, हमें अपनी तरफ अकरशित करती है, पाठकों को लुभाती है, सोचने पर बद्ध करती है, उन्होंने संसार का सबसे सुंदर द्रिश कविता में एक बुढ़े के बारे में लिखा है कि एक असी वर्षी ये बुढ़ा आदमी अपनी बुढ़ी पत्नी को बाहों में भरकर चूम रहा है उसका पोपला गाल यह जब द्रिश शामने आता है तो आखों में निचित ही चमक आ जाती है कि काश ऐसा द्रिश बार बार देखने को मिलते हैं पता नहीं क्यों घिरना आदी कविताय भी अपने आप में महकपूम हैं त्योंकि वे कभी गुद गुदाने वाली प्रेम कहानियों की याद दिलाते हैं जुद की निरा ठक्ता पर बात करते हैं कि मारविंदो की बसंत लोट आया कविता भी अपने आप में महत्पूम्ड है नो लीका है बसंत फिर लोट आया है अमलतास के हरे भरे पेड़ों पर खील गए हैं गिनत पीले पीले फोल जैसे किसी नो जवना के देह पर बड़ी बजुर्ग औरतों ने लगा दी हो हल्दी का लेप जैसे किसी नो ब्याता ने उड़ ली हो लगनोती चुनरी और उन्होंने अपनी और कविताओं जाग मेरे मन मचेरे तुम्हारे बगार मुमकीन नहीं में बहुत सारे ऐसे बिंदू बहुत सारे ऐसे द्रिश स्रिजित किये हैं जो आखों से ओजल नहीं होते बलकि बार-बार स्मरण होजर होते हैं उनकी एक कविता सुनो कवीर को पढ़ना जरूई है क्योंकि इसकी अंतिम पक्तियां जो संदेश देना चाहती हैं वे साजे का संशार कविता के शंग्रह का मुख संदेशों में से है फिर क्यों न हम इसके विता को सुन ही लें सुनो कवीर माया महा ठगनी ही सही उसकी अकत कहानी ही सही उसके हाथों में तरगूर फास ही सही मगर उसके हंसी पहलू में जिंदगी मुस्कुराती तो है प्रेम घीत गुनगुनाती तो है कई हंसी ख्वाब आँखों में पतले तो हैं कई शोख अरमा दिल में मचलते तो हैं जिन्दगी के ओ हंशी ख्वाब जो किसी की आँखों में उठे तो किसी की आँखों में डुबे, डुपजाना तक दीर बने तो सही, इसक की ए ताभीर बने तो सही, ए मोहबत कयामत ही सही, एक दिलकश फरेव ही सही, मैं उशी हंशी फरेव में फसना चाहता हूँ, कुछ प्रेम पत्पर चलना चाहता हूं कुमार विंदु ने अपने इस कविता संग्रा के माध्यम से बताया है कि उसका असल उदेश्ट दूसरों के लिए जीना और मरना है और प्रेम पत्पर चलना है धन्वाद शांथियों